हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक बारी फिर से yes bank के बारे में। जी हाँ, एक दिन में दूसरी बारी बात करनी पड़ रही है क्योंकि यहाँ पर आई है कुछ बड़ी अपडेट्स जो कि मैं प्रीवियस वीडियो में कवर नहीं कर पाया था। दो मेजर और इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और साथ के साथ इन न्यूज़ का जो इम्पैक्ट है वो शेयर के प्राइस पर क्या पड़ सकता है वो भी हम इसी वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। क्वार्टर थ्री भी बहुत जल्दी आने वाला है, 27 जनवरी को आपको देखने को मिलेगा, उस पर भी अपडेट है। सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो वीडियो का एंड तक आप जरूर देखें सो that आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर करिएगा। देखो यहाँ पे आज के दिन की जो क्लोजिंग हुई है वो लगभग साढ़े तीन परसेंट के आसपास हुई है, यानी कि जो मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में लगभग वैसा ही कुछ होते हुए नजर आया था, क्योंकि उस टाइम पे मैंने जब वीडियो बनाई थी तो लगभग क्लोजिंग में एक घंटे का टाइम बाकी था और मैंने आपको बोला था कि कोई बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज तो शायद अब ना हो। छब्बीस रुपये पच्चीस पैसे यानी कि twenty six point two five का इसने आज के दिन का हाई बनाया, जो कि 52 वीक हाई भी बना yes bank का। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो एक तीस रुपये के डायरेक्शन में शेयर मूव करते हुए नज़र आ रहा है। फाइनली अब ये आ, मतलब 10 से 19 की रेंज से बढ़कर अब ये 20 से 30 की रेंज में मूव कर रहा है और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस अभी तक तो देखने को मिल रहा है। इसी बीच जो टोटल आज के दिन का वॉल्यूम बना वो बना 63 करोड़ यानी कि तिरसठ करोड़, और कल के दिन भी आपको सेम वॉल्यूम देखने को मिला था लगभग 63 करोड़ के आसपास ही। और हफ्ते का एवरेज है 51 करोड़ का, महीने का है 45 करोड़ का, यानी कि यहाँ पर आज के दिन दोनों एवरेजेस बीट होते हुए नजर आए हैं। साथ के साथ एक बार अब जल्दी से रिटर्न प्रोफाइल पर नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि अब तो yes bank की रिटर्न प्रोफाइल पर बात करना एक सही चीज़ रहने वाली है। वाई टी डी जनवरी से स्टार्ट हुआ है अभी, तो यहाँ पे साढ़े उन्नीस परसेंट के रिटर्न्स बन चुके हैं। एक हफ्ते में छः परसेंट के रिटर्न्स हैं, एक महीने में सिक्सटीन पॉइंट एट सिक्स यानी कि लगभग सत्रह परसेंट के रिटर्न्स हैं। वहीं तीन महीने में पचास परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। Yes bank में तीन महीने में पचास परसेंट से ज़्यादा, बहुत बड़ी बात बन रही है। छः महीने में forty seven, forty eight percent, एक साल में ट्वेंटी सेवन, दो साल में एट्टी टू परसेंट के रिटर्न्स हैं और तीन साल में पैंतालीस, यानी कि अब केवल पाँच साल का टाइम फ्रेम छोड़ दिया जाए तो बाकी अगर आप देखोगे आठों टाइम फ्रेम में पॉजिटिव रिटर्न्स बन रहे हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है उन लोगों के लिए जो कि काफ़ी टाइम से yes bank में बने हुए हैं, काफ़ी पेशेंस रखा है और फाइनली अब उनको यहाँ पर रिटर्न्स मिल रहे हैं। सबसे पहले मैं पहली खबर आपके सामने रखता हूँ। ये देखो एनडीटीवी की आपकी ये रिपोर्ट देखने को मिल जाएगी, आप यहाँ पर देख पाओगे।
Yes Bank conducts export finance transaction on R X I L's I T F S platform. यानी कि अगर आप यहाँ पर देखते हो तो इन्होंने yes bank ने और आर एक्स आई एल ने एक टाइप से आप इसको पार्टनरशिप बोल सकते हो। इन्होंने यहाँ पर एम किया है कि वो अब जो कॉम्पिटिटिव क्रेडिट्स हैं वो एक्सपोर्टर और इंपोर्टर को अवेलेबल करा पाएँ। और इस चीज़ पे अगर आप देखोगे तो जो yes bank है वो पहली इंडियन बैंक बन गई है जिसने एक्सपोर्ट फाइनेंस ट्रांजैक्शन एक international trade financing service platform पर किया है, यानी कि R X I L global I F S C limited पर इन्होंने पहला ट्रांजैक्शन किया है और इंडिया की पहली बैंक ये बन गई है ऐसा करने वाली। बैंक का जो पार्टनरशिप है फिनटेक कंपनी के साथ, इससे जो ओवरऑल ट्रेड क्रेडिट है उसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, स्पेसिफिकली एक्सपोर्टर और इंपोर्टर को, यानी कि both Indian and global institutions को यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है। और ओवरऑल जो यहाँ पर उन्होंने जो कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग ऑफर करी है, क्विक टर्न अराउंड आपको यहाँ पर इनके डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज़ करके देखने को मिलेगा, तो ये एक बेहतरीन चीज़ दोनों के लिए होती हुई नज़र आई है। अब मैं इस पर बहुत ज़्यादा तो डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा, लेकिन हाँ दोनों ही कंपनी के ऑफिशियल्स की जो बयान है वो भी आ चुके हैं और दोनों ने बोला है कि ओवरऑल ये विन विन सिचुएशन है yes bank के लिए भी और आर एक्स आई एल के लिए भी। तो मेरे ख्याल से डिजिटलाइजेशन फेज़ में yes bank अपने आप को एक सुपीरियर लेवल पर लेते हुए जा रहा है। मैंने यूपीआई वाला भी आपको बताया था, लगभग 43% के आसपास का इनका मार्केट शेयर हो चुका है, यानी कि लगभग इन्होंने आधा मार्केट तो अपने नाम कर लिया है यूपीआई ट्रांजैक्शंस में। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात थी और अब पहली बैंक बन गई है। अब दूसरी न्यूज़ पर चलने से पहले मैं जल्दी से एक ग्लिम्स दिखा देता हूँ। प्रीवियस वीडियो में डिटेल में डिस्कस किया था, यानी कि एमके ग्लोबल ने एक बहुत बड़ा धमाका कर दिया है, जो कि पहले yes bank को हमेशा नेगेटिव वे में दिखाते थे, टारगेट बहुत ज़्यादा कम देते थे। जब ये पंद्रह सोलह पर ट्रेड करता था तो तेरह रुपये और बारह रुपये के टारगेट देते थे, मुझे याद है। तो यहाँ पर ऐसे ही दस बारह रुपये के टारगेट देते थे, लेकिन अब शेयर के हाल उन्होंने भी देख लिए हैं, तो उन्होंने भी यहाँ पर कुछ चीज़ें बोली हैं कि जो क्वार्टर थ्री के नंबर्स आने वाले हैं ना, वो एकदम धमाकेदार देखने को मिलने वाले हैं। यानी कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो इस बारी बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट दिखा सकता है, लगभग 700% का इंप्रूवमेंट आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखने को मिल सकता है yes bank के नेट प्रॉफिट में, ऐसा मानना है यहाँ पर एमके ग्लोबल का। यानी कि लगभग 400 करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट इस बारी yes bank के क्वार्टर थ्री में देखने को मिलेगा, ऐसा मानना है यहाँ पे एमके ग्लोबल का। डिटेल में डिस्कस किया है प्रीवियस वीडियो में, वो आप जाके देख लेना। यहाँ पर मैं आपको दूसरी न्यूज़ पर लेकर चल रहा हूँ।
यहाँ पर देखो कि न्यूज़ निकल के आई है कि yes bank ने वी फिन्स स्मार्ट फिन जो है वो इंट्रोड्यूस किया है और ये डिजिटल सप्लाई चेन फाइनेंस के लिए देखने को मिलने वाला है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया ही था कि डिजिटलाइजेशन फेज में yes bank बहुत ज़्यादा आगे जाना चाह रहा है और ओवरऑल प्लानिंग इनकी अच्छी खासी तरीके से चल रही है, एग्जीक्यूशन भी बहुत अच्छा हो रहा है। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे इन्होंने micro small and medium enterprises, जिसको आप एमएसएमई बोलते हो, तो उनको सपोर्ट करने के लिए इन्होंने एक स्मार्ट फिन ऐप जो है वो लॉन्च किया है। एक advance digital supply chain finance platform यानी कि एस सी एफ प्लेटफॉर्म है, ये इन्होंने यहाँ पर लॉन्च किया है और ये we fin solution के साथ कोलैबोरेशन किया है। तो ओवरऑल अगर आप देखते हो, जैसे कि अभी मैंने आपको यहाँ पर बताया कि पार्टनरशिप डील साइन करी, पहला इंटरनेशनल एक्सपोर्ट इंपोर्ट वाला जो ट्रेड था इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे पहली बैंक बन गई। यहाँ पे आप देखो एमएसएमई को सपोर्ट करने के लिए नई चीज़ें लॉन्च करी जा रही हैं। ओवरऑल इन्होंने अपने आप को रीब्रांड भी किया, साथ के साथ एनपीए की दिक्कत थी उसको भी ख़त्म किया, आ, जो इनके दिक्कतें और भी थी उस पर भी काम चल ही रहा है। धीरे धीरे करके नंबर्स भी इम्प्रूव हो रहे हैं, एस्टिमेट्स भी अब तो बेटर आने स्टार्ट हो चुके हैं और अब फाइनली yes bank के शेयर में भी पॉजिटिव इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। तो शायद हो सकता है कि 2024 yes bank के लिए एक अच्छी साल जाए और इनके इन्वेस्टर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन साल जाए। तो ये एक्सपेक्टेशन के साथ वीडियो को मैं यहीं पे एंड करना चाहूँगा। कमेंट में आप अपने ओपिनियन जरूर शेयर करिए इन दोनों न्यूज़ पर, और अगर आपको एम के ग्लोबल की पूरी न्यूज़ देखनी है तो आप प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हो। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।